नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर पड़ताल दुनिया भर की। दुनिया की राजनीति, कूटनीति जिस तेजी से नया डायमेंशन अख्तियार कर रही है, वह अक्सर आपको हमको चौंका देती है। अब देखिए ना, जिस तरह से अमेरिका ने ड्रोन हमले में काबुल में छुपे अलकायदा के जवाहिरी को निशाने पे लिया, उन्हें मार डाला, उसने दुनिया भर में दोबारा ड्रोन हमलों को और उनसे जुड़ी हुई राजनीति को चर्चा के केंद्र में लाया है। अब अमेरिकी अधिकारियों का जो दावा है उसके मुताबिक अमेरिका ने दो हेल्स फायर मिसाइल का इस्तेमाल करके ड्रोन हमले में शनिवार को रात 10 बजे से पहले इस पूरे घटनाक्रम को अंजाम दिया। ड्रोन हमले में किसी दूसरे देश की जमीन पर बिना उसकी सरकार को भरोसे में लिए इस तरह से हमला करना हम सब जानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का उल्लंघन है। लेकिन अमेरिका ने कब माने हैं ये नियम? यह जरूर है कि वह इन तमाम नियमों को दुनिया भर में लागू करवाता है अपने दबाव के जरिए। दोस्तों, आज पड़ताल दुनिया भर में हम दो अहम खबरों पर चर्चा करेंगे। दो ऐसी खबरें जिससे जुड़ी हुई है विश्व शांति की कड़ी। जिस तरह से अमेरिका की House of Representative speaker Nancy Pelosi अचानक Taiwan पहुंचती हैं और वहां पर जाकर कहती हैं कि अमेरिका Taiwan के साथ खड़ा हुआ है, इससे निश्चित तौर पर चीन भीषण गुस्से से भरता है। सवाल सबसे पहला कि आखिर क्यों पहुंची नैंसी पिलोसी वहां पर, वह भी तब जब दुनिया पहले से यूक्रेन युद्ध को झेल रही है। क्या Taiwan, जिसे चीन अपना अभिन्न हिस्सा मानता है, वन चीन की थ्योरी पर तकरीबन अंतर्राष्ट्रीय सहमति है, क्या उसमें कोई दोबारा खलबली करना चाहता है अमेरिका? खबर नंबर दो यूक्रेन युद्ध से जुड़ी हुई है। वहां से एक अच्छी तस्वीर हमारे सामने आई है। हम सब जानते हैं कि फरवरी से यूक्रेन रूस के बीच में युद्ध चल रहा है, जिसमें नेटो पीछे से बहुत अहम भूमिका अदा कर रहा है। ये जो तस्वीर है, यह तस्वीर है अनाज भुट्टे से भरा जहाज यूक्रेन के ओडेसा बंदरगाह से बाहर निकला। सवाल यह है कि क्या रूस से भी अनाज का एक्सपोर्ट शुरू होगा, और अगर होगा तो कब? क्योंकि देश और दुनिया बड़े पैमाने पर भुखमरी के कगार पर पहुंचे हुए हैं बहुत से देश, जहां पर इंतजार हो रहा है कि रूस से अनाज आए और फर्टिलाइजर। इन सब पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से।
प्रबीर, सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि एशिया के इस हिस्से में जो तनाव अचानक पैदा हुआ है, जिस तरह से US हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की जो लीडर हैं, जो स्पीकर हैं नैन्सी पिलोसी, वह पहुंची Taiwan, और उसके बाद से जो दृश्य दिखाई दे रहा है कि चीन और अमेरिका के बीच तनाव बढ़ रहा है, इसके पीछे क्या मंशा दिखाई देती है? ये जो अचानक विजिट हुई है पिलोसी की, इससे अमेरिका क्या हासिल करना चाहता है?
देखिए, पहली बात तो पेलोसी अमेरिका की पूरी सरकार को रिप्रेजेंट कर कर रही है, ये मान के नहीं चलना चाहिए, क्योंकि जितने संकेत मिला है और पहले भी जो बाइडेन और प्राइम मिनिस्टर शी जिनपिंग से जो बातचीत हुई है, इससे साफ दिखाई देता है कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की इस पे सहमति नहीं थी कि नैन्सी पेलोसी इस वक्त चीन चीन को इस तरह से एक टेंशन में डाले, उनकी अपनी संबंध जो चीन से है, अमेरिका और चीन की, इस वक्त वो नहीं चाहते ये तनाव पैदा हो। अमेरिका मिलिट्री भी ये कह चुका था कि ये सही नहीं है, इस वक्त हम डिफेंड करेंगे क्योंकि वो हमारी कांग्रेस की प्रेसिडेंट अध्यक्षा है, तो उसको हम ये करेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे, पर ये इस वक्त मिलिटरीली सही कदम नहीं होगा। तो ये जो बातें आई है, इससे साफ है कि आम सहमति अमेरिकी अमेरिकी सरकार की इसके पीछे नहीं था। ये पेलोसी का एक हिसाब से कह सकते हैं ग्रैंड स्टैंडिंग, क्योंकि उसका जो पहलू है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स की वो अध्यक्षा है इस वक्त, वो खत्म होने जा रही है लगता है, क्योंकि Democrats most probably House of Representatives चुनाव में माइनॉरिटी हो जाएंगे। उनका जो चुनाव होता था दो साल के बाद हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स पे, ये दिखाई दे रहा है इस वक्त। तो पेलोसी का ये लगता है कि ग्रैंड स्टैंडिंग है कि मेरा अवधि खत्म होने के पहले मैं एक झंडा उठा दूं, और उसके और भी जो लोगों का कहना है, कितना सही है कितना गलत है वो अलग बात है, कि उनके कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक्सपैट्रिएट काफी चाइनीज है, Taiwan से संबंध रखते हैं, और इसीलिए उनका एक ये भी था कि उनकी कंस्टिट्यूएंसी की ऊपर एक आंख उसकी रह सकती है, ये भी लोग कह रहे हैं। मैं इस पे नहीं जा रहा हूं क्योंकि कौन किसने क्यों किया इंसान को प्रिडिक्ट करना संभव नहीं है। हम ये देख सकते हैं कि अमेरिका और चीन की Taiwan के बारे में पॉलिसी क्या रह चुकी है पिछले बहुत दशकों से, डिकेड से क्या पॉलिसी रही है।
जब पीपल्स रिपब्लिक ऑफ China कायम हुआ था, जब माओ सेतुंग के नेतृत्व में कम्युनिस्ट सरकार वहां पे आई, तब चियांग काई शेक अपना सरकारी जितना ताम झाम वो ले जा सकते थे लेके Taiwan पहुंच गए थे। और तब अमेरिका ने ये घोषणा किया था कि चियांग काई शेक ही चीन की अध्यक्ष हैं और ये सरकार जो आई है उसको हम नहीं मान्यता देते हैं, और तथाकथित Taiwan तब उसको ही चीन की स्वीकृति मिली थी और वो काफी दशकों वही स्वीकृति चीन को, चीन के नाम पे Taiwan को मिला था। पर मुख्य चीज जो ये है, वन China पॉलिसी तभी भी कायम था कि Taiwan चीन से अलग नहीं है, ये वो खुद भी ये कह रहे थे और चीन भी लगातार यही कहता है। और जब चीन के साथ बातचीत करके, आपको याद होगा निक्सन विजिट वहां पर हुआ था किसिंजर के साथ, जब ये बदली और ये कहा गया है कि पीआरसी को हम चीन का रिकग्निशन देते हैं, तभी भी ये बात थी कि वन China पॉलिसी हमारी रहेगी, Taiwan चीन नहीं है, चीन का अंश है, ये हम मान के चलते हैं, अलग देश नहीं है।
जी। जी।
तो ये उनकी सत्तर साल की ये पोजीशन रही है अमेरिका की। तो इसीलिए उनको ये एकाएक ये घोषणा करना कि Taiwan एक इंडिपेंडेंट देश है, ये मुश्किल हो।
जिस तरह से Pelosi ने कहा वहां पर, हाँ, Pelosi ने जिस तरह से कहा वहां पे कि भाई हम Taiwan के सपोर्ट में यहाँ आए हैं, और
हाँ। हाँ, ये सब कहा, पर ये नहीं कहा कि हम Taiwan को चीन से अलग करना चाहते हैं। ये सरासर नहीं कहा कि अभी भी अमेरिकी पॉलिसी ये नहीं रहा है। तो वो ये कहते हैं कि हम Taiwan को प्रोटेक्ट करेंगे, हम Taiwan के साथ खड़े होंगे, पर Taiwan इंडिपेंडेंस घोषणा करे, अलग राष्ट्र बन जाए, ये अभी भी उनकी फॉर्मल पोजीशन नहीं है। हो सकता चाहते हैं, दिलो दिमाग से चाहते हैं, पर इनकी फॉर्मल पोजीशन ये नहीं है, क्योंकि वो जानते हैं ये पोजीशन अगर फॉर्मली लेगी तो उसका मिलिट्री रिपरकशंस भी हो सकता है। चीन अभी तक उसका पोजीशन रहा है पीसफुल यूनिफिकेशन हम करेंगे, हम मिलिट्री कदम नहीं उठाएंगे। तो ये अगर वो डिस्टेबलाइज करे कि इसको ये कहें कि वन China पॉलिसी नहीं मानते, दो China पॉलिसी हमारी होगी, Taiwan अलग राष्ट्र है, तो चीन अभी तक जो कहा है कि पीसफुल पीसफुली हम इसको करेंगे, यूनिफिकेशन करेंगे, मिलिट्री कदम नहीं उठाएंगे, तो उसमें भी बदलाव की संभावना हो सकती है। ये खतरा सबके लिए है, क्योंकि अमेरिका और चीन के बीच में अगर जंग शुरू होता है, देख लीजिए Ukraine में जो जंग हो रहा है, हम इसको कहते आए हैं कि नेटो का जंग है, पर ये एक तरफ से एक मुखौटा तो है ना, नेटो फॉर्मली इसमें नहीं है, उनकी सेनाएं नहीं है, उनकी अस्त्र शस्त्र है और भी चीजें हैं, पर फॉर्मली नहीं, पीछे से कुछ हद तक आगे से भी, क्योंकि वो अपना आ, लोग भेज रहे हैं, आर्म्स को कैसे चलाना है, चलाने के लिए भी शायद मदद कर रहे हैं, इंटेलिजेंस सपोर्ट दे रहे हैं, वो तो खुलेआम कह रहे हैं कि हमारे सैटेलाइट वगैरह से हम चीज उनको दे रहे हैं यूक्रेन को।
जी। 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 पीछे से, पीछे से सपोर्ट है। हम्म। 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 जी। जी।
तो किस तरह कितना शामिल है अलग बात है, पर फॉर्मल उन्होंने इस जंग में शामिल नहीं हुए हैं नेटो के तरफ से। तो ये एक मुखौटा तो है कि हम खुद नहीं लड़ रहे हैं यूक्रेन को।
हम्म। तो ऐसे समय, ऐसे समय जब दुनिया एक जगह संघर्ष देख रही है और वह संघर्ष इतना लंबा फरवरी से शुरू हुआ और अगस्त तक उसी तरह से चल रहा है, उस समय और जो सैंक्शंस हैं, इसमें जो सबसे बड़ा खतरा पिलोसी की विजिट के बाद लग रहा है कि चीन किस तरह से रिएक्ट करेगा, उसका, क्योंकि वो गुस्से में है, उसका गुस्सा बहुत स्वाभाविक है, उसका स्टैंड बहुत पहले से क्लियर था Taiwan को लेकर और यह माना जा रहा था कि तकरीबन एक ब्रॉडर इंटरनेशनल सहमति वन China को लेकर है। आपको क्या लगता है, क्योंकि अभी सैंक्शंस की भी बात की है चीन ने, चीन ने कहा है कि वो सैंक्शंस लगाएगा, 2000 जो फ्रूट प्रोडक्ट्स हैं उन पे लगाएगा। आ, क्या आपको लगता है कि क्योंकि ये टसल तो लगता नहीं बहुत आसानी से हल होगी?
देखिए, आपका सवाल जो है उसके लिए तो ज्योतिष शास्त्र के इस्तेमाल करना पड़ेगा, तो ये मुश्किल है। तो हम बता सकते हैं किस वक्त जो है, इस वक्त क्या स्थिति है और क्या संभावनाएं हैं, किस दिशा में जाएगी, ये बताना बड़ा मुश्किल है। पहली बात तो ये है कि एक भूलना, हमें भूलना नहीं चाहिए, चीन और Taiwan के बीच में आर्थिक संबंध काफी है। ऐसा नहीं कि एक मामूली सा उनके साथ आर्थिक संबंध है, काफी गहरा आर्थिक संबंध है। वहां से काफी चीजें चीन में आती है और चीन से काफी चीजें वहां जाती है। चीन क्योंकि सबसे बड़ा मार्केट है, स्वाभाविक है कि लोग चीन को ज्यादा एक्सपोर्ट करते हैं और चीन जो इंपोर्ट करता था, अभी भी करता है, वो इलेक्ट्रॉनिक चिप्स इंपोर्ट करता था, पर जिस तरह से अमेरिका ने सैंक्शंस लगाया है तो इसीलिए वहां से इंपोर्ट करना कुछ चिप्स की, जो आपका एक लेवल ऑफ क्या कहते हैं डेंसिटी होती है, उसके ज्यादा डेंस चिप वो नहीं इंपोर्ट कर सकते। लेटेस्ट जनरेशन ऑफ चिप्स जो टीएसएमसी से आती है, सबसे बड़ा सिलिकॉन फाउंड्री वही है, वो चीन इंपोर्ट नहीं कर सकता। पर अभी भी काफी सामान इलेक्ट्रॉनिक से लेके फूड प्रोडक्ट्स वो Taiwan से इंपोर्ट करता है और Taiwan को एक्सपोर्ट भी करता है। तो इस पे पहला उन्होंने फूड प्रोडक्ट्स पे उन्होंने सैंक्शंस लगाया, करीब 2000 फूड प्रोडक्ट्स पे सैंक्शन है, हालांकि नंबर ऑफ आइटम्स इससे भी काफी ज्यादा है जो इंपोर्ट करते हैं। तो एक तो ये है। दूसरी बात जो Taiwan का इस वक्त खतरा नजर आ रहा है कि इसके वजह से वो एक पार्शियल ब्लॉकेड ना कर दे। इसका मतलब मिलिट्री मनूवर्स कर रहे हैं, हमने समुंदर को कुछ दिन के लिए बंद कर दिया, इस तरह के चीजें बाधा जो है वो पहुंचा सकते हैं। क्योंकि सही बात तो ये है कि चीन की जो टेरिटोरियल सी कहते हैं, इसके बाद जो नेचुरल बाउंड्रीज है कि हम कितने दूर तक जा सकते हैं, नोटिस देके क्या कर सकते नहीं कर सकते, वो काफी फ्लूइड है। दुनिया में इस पे बहुत बहस चलती है कि कितना हम कितने दूर तक हमारा कंट्रोल होना चाहिए और दूसरे को यहाँ पर न आने देने की क्या हमारी औकात है। तो उस बहस पे मैं नहीं पढ़ रहा हूँ। जो अमेरिका कहता है राइट ऑफ फ्री नेविगेशन, वो कोई मानता नहीं है। और ऑल्सो जो कहते हैं अंक्लॉस है, जो यूनाइटेड नेशंस की ट्रीटी है, उसमें भी तटवर्ती देशों की कुछ पावर्स हैं, खास तौर से अगर न्यूक्लियर पावर्ड आप शिप्स ले जाएं और ले आएं, यह तो न्यूक्लियर आर्म्स उस जहाजों में होगा, तब उनकी क्या सम्मति होनी चाहिए या नहीं कोस्टल कंट्रीज की, इसकी अभी भी काफी बहस है इसको लेके। और दुनिया अमेरिका की इस बात को नहीं मानता, ना कि हिंदुस्तान मानता है। तो इसीलिए इन चीजों को देखते हुए एक चीन के तरफ से ये संभावना तो है वो रुकावट पैदा करे Taiwan के आसपास। और तीसरी बात यह है कि अगर जंग की तरफ बढ़ता है तो अमेरिका इसका काफी वॉर गेम जिसे कहते हैं करके देख चुके हैं कि Taiwan इतना करीब है चीन की कि वहां जाके अमेरिका को चीन को रोकना संभव नहीं है। और
जैसे नक्शे में दिखाई दे रहा है कि जितना डिस्टेंस है उसका वहां से वहां तक।
हाँ, देख लीजिए पैसिफिक ओशन के उस पार अमेरिका है, इस पार Taiwan है और चीन से करीब सत्तर अस्सी किलोमीटर दूर है। तो ये तो मुमकिन नहीं है कि वहां जाके वो लड़ सके। हो सकता था दस पंद्रह बीस साल पहले वहां पर फिर भी उनकी प्रभुत्व हो सकती थी, पर इस वक्त उस स्थिति में नहीं है। चीन की काफी सामरिक शक्ति, मिलिट्री पावर काफी बढ़ी है और इतना पास है, इतना करीब है कि वहां जाके लड़ के जीतना अमेरिका के लिए संभव नहीं है। इसीलिए अमेरिका की मिलिट्री भी इस तनाव को नहीं चाहती थी। उनको लगता है कि ये तनाव जो है हम इसमें जीत नहीं सकते, तो इस तनाव को पॉलिटिकली रिजॉल्व करना सही है, इसको मिलिट्री दिशा में नहीं जाना चाहिए। उनकी भी ये समझ है। हो सकता है दस साल बाद और भी सा, सारे चीजें बढ़ा के उनकी ये नजरिया बदले, पर इस वक्त ये नजरिया नहीं है कि वहां पर वो मिलिट्री लड़ाई चाहते हैं। तो इसीलिए ये लगता है एक बेवकूफ़ी वाली कदम है जिसमें अमेरिका का कोई बेनिफिट नहीं मिलने हो, मिलने जा रहा है और Taiwan का काफी नुकसान ही होगा। तो Taiwan क्यों इसको माना, क्यों इसको इनकार नहीं किया, ये अलग बात है। तो मैं दूसरे कहके कि हम तो क्या कहते हैं, इनकी साइकी में क्या है नहीं है वो तो बता नहीं सकते, पर ये लगता नहीं दुनिया के लिए अच्छी कदम है, ना लगता है Taiwan के लिए अच्छी कदम रही है। और अमेरिका चीन में दरार बढ़ना इस वक्त अच्छा नहीं है। ऑलरेडी बहुत सारे तनाव है दुनिया में, एक और एक तनाव पैदा करना मेरे ख्याल से ये एक गलत कदम था।
जी। तो ये मान के चल सकते हैं कि यूक्रेन की गति Taiwan की नहीं होगी। अभी जो सबसे बड़ी तस्वीर यूक्रेन से दिखाई दी है कि जो मेज़ यानी भुट्टे से भरा हुआ जहाज बाहर निकला है, जिस पे हम लगातार चर्चा भी कर रहे थे, जो संधि हुई थी वहां पर कि अनाज बाहर जाए, दुनिया के बाकी हिस्सों में पहुंचे। रूस के संदर्भ में जो समझौता हुआ था, ये जो बातचीत थी कि वहां पर भी जो बड़े पैमाने पर अनाज है वो बाकी जगहों पे जाए, उस दिशा में कुछ प्रगति होती दिखाई दे रही है क्या?
देखिए, पहली बात तो ये है कि जो एक जहाज ओडेसा से निकल के चल पड़ा है, वो मेरे ख्याल से Africa की ओर चल चल पड़ा है, लीबिया में मेरे ख्याल से नहीं, लेबनान में उसको बोल जाएगा, लेबनान में जाएगा।
लेबनान में जाएगा जी।
तो ये एक अच्छी कदम इसीलिए है कि लगता है कि एक चैनल निकला है माइंस के बीच में। यूक्रेन ने अपने हार्बर को माइन माइन किया था ताकि रूस की जहाज वहां ना पहुंच पाए, उस समुद्र के दिशा से उसके ऊपर आक्रमण न हो। तो वो एक चैनल क्लियर कर चुका है और जहाज जा पा रही। तो ये एक अच्छी कदम है। हमें इतना अंदाजा नहीं था कि कितना, अंदेशा नहीं था कितना जल्दी ये शुरू हो सकता है। काफी जल्दी शुरू हो गया, तो ये अच्छी बात है, क्योंकि इसका मतलब है कि पोर्ट से माइंस होने के बावजूद चैनल के जरिए जहाज आना जाना शुरू कर सकते हैं और इसी यूक्रेन की जो फूड ग्रेन्स है वो दुनिया में दूसरी जगहों पे पहुंचेगी। रूस की आपने बात कहा था, रूस की आपने बात कहा था, रूस की अनाज की अभी भी कोई खबर नहीं है।
जी, और रूस, हाँ जी।
अनाज और फर्टिलाइजर दोनों चीज की जरूरत है दुनिया को। अफ्रीकन यूनियन के जो प्रेसिडेंट है उन्होंने बार बार कहा था कि हमारे लिए रूस से अनाज और फर्टिलाइजर खरीदना मुश्किल हो रहा है कि बैंक्स पे सैंक्शन है।
हम्म।
आपने सही बात कहा है, यूरोपियन यूनियन कहा था, आपने सही बात कहा है कि आपने अनाज पे और फर्टिलाइजर पे सैंक्शन नहीं लगाया, पर हकीकत तो ये आपने बैंकों पे सैंक्शन लगाया, और बैंकों से अगर सैंक्शन लगाया, बैंकों पे अगर सैंक्शन लगाया तो हम पैसा उनको भेज नहीं पा रहे हैं, तो अनाज हम खरीद, हाँ, ट्रांजैक्शन नहीं हो रहा है, स्विफ्ट सिस्टम से आपने निकाल दिया, उन पर सैंक्शंस लगा दिया।
ट्रांजैक्शन हो नहीं रहा, अनाज आ नहीं रहा। हम्म।
तो तब यूरोपियन यूनियन ने जो लगातार इनकार करे जा रहा था, हमारे वजह से नहीं रुका है, जब अफ्रीकन यूनियन के प्रेसिडेंट खुद ये कह रहा है तब उनको मानना पड़ा, हो सकता हमसे थोड़ी सी भूल चूक हो गई है कि हम इसको मॉडिफाई कर देंगे। अभी यूरोपियन यूनियन की तरफ से कहा गया है कि बैंक का सैंक्शंस हमने हटा लिया है, ए, मतलब कि बैंक्स पे तो सैंक्शन रहेगा, पर अनाज और फर्टिलाइजर्स के लिए, एग्रीकल्चर रिलेटेड चीजों के लिए नहीं रहेगा। सवाल ये है कि कितना ये कामयाब होगा, कि दूसरे कंपनियां क्या इसको स्वीकार करेंगे या कहेंगे कि इसको बड़ा बखेड़ा है इसको करने के लिए, क्योंकि बहुत सारे कागजात देने पड़ेंगे प्रूफ करने के लिए, इसका सामान है उसका नहीं है। तो ये सब देखते हुए देखना पड़ेगा उससे रूस का एक्सपोर्ट Africa की ओर शुरू हो सकती है नहीं। अभी तक वो चालू नहीं हुआ है, तो हम इंतजार कर रहे हैं देखने के लिए कि वो भी शुरू होता है नहीं, क्योंकि भूल नहीं जाना चाहिए रूस का जो अनाज है और फर्टिलाइजर है उसकी जरूरत दुनिया को ज्यादा है, क्योंकि सबसे वो यूक्रेन से भी बड़ा exporter of wheat food grains है, और वो फर्टिलाइजर यूक्रेन नहीं, फर्टिलाइजर बेलारूस और रूस, यही दो मुल्क है जिसपे बल्क ऑफ फॉस्फेटिक फर्टिलाइजर दुनिया को वो बेचता है, और वो नहीं पहुंचेगा तो फर्टिलाइजर न पहुंचने में Africa को जो उसका एग्रीकल्चर है उस पर बहुत भारी नुकसान पहुंचेगा। तो इसीलिए हमको देखना पड़ेगा रूस से फर्टिलाइजर्स और फूड ग्रेन्स कब चालू होता है। कदम लिया गया है, कह रहा है यूरोपियन यूनियन, पर क्या कामयाब होगा नहीं वो देखना पड़ेगा। अभी तक उसकी कोई उदाहरण हमारे सामने अभी तक नहीं है, तो हम इसका इस पर निगरानी जरूर रखें।
हम उम्मीद कर सकते हैं कि आने वाले दिनों में जिस तरह से यह जहाज हमें दिखाई दिया है, उसी तरह से रूस से जहाज फर्टिलाइजर और अनाज लेते हुए दिखाई दें, क्योंकि दुनिया में संकट अनाज का और फर्टिलाइजर का और ख़ास तौर से जो Africa के तमाम देश हैं वहाँ पर बहुत गहराता हुआ आ, सामने आ रहा है। तो ये हम उम्मीद लगा सकते हैं कि आने वाले दिनों में इस दिशा में भी विश्व कूटनीति बढ़े और कोई राह निकले। दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय मंच पर युद्ध के बादल कब मंडराने लगे इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। अब किसने सोचा था कि 2022 की शुरुआत यूक्रेन युद्ध से होगी, जिससे पूरी दुनिया बड़े पैमाने पे तबाह है। हम और आप पेट्रोल, डीजल, अनाज, फर्टिलाइजर, तमाम चीजों के भीषण दाम चुका रहे हैं। ऐसे में दूसरी जगह और एशिया में Taiwan, चीन और अमेरिका के बीच तनाव निश्चित तौर पर एक अच्छी खबर नहीं है। ऐसे में बहुत ज़रूरी है कि इन तमाम तनावों को दूर करने का रास्ता निकाला जाए ताकि दुनिया बुनियादी मांगों को लेकर आगे बढ़ सके और अमन और शांति का माहौल कायम हो सके। शुक्रिया।